हेलो फ्रेंड्स मैं आपका दूस्ते अंकुर गिला स्वागताब का मेरे यूटिब चनल अंकुर गिलाइट दोस्तों हम फोटोग्राफिक की क्लासे स्टार्ट करते हैं और क्लास का आज पहला दिन है और आज हम यह जानेंगे कि कैमरे की बोडी में कैमरे लैंस जो है उसको कैसे कनेक्ट किया जाता है तो दोस्तों यहाँ पर मेरे पास DSLR कैमरा है और DSLR कैमरे का यह लैंस है तो इसको इसके बारे में हम अज तोड़ा सब जानेंगे कि कैमरे की बोडी में लैंस को कैसे हम कनेक्ट करते हैं दोस्तों यह मेरा फुल फ्रेम कैमरा है और यह कैमरे का कैमरा है तो मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा ये ce गर इसको हम वहा गमा करके स्टरीजे से निकल लेते हैं दूस्तों य enforcement camera का यहाँ पर यह फरंट साइड है, यह यारी कि lens का आगे का हिस्सा है तो आगे का हिस्सा हमारा यह front cap है और दोष्टतों ये बैक साइड की से ये थे हैं ये बैक चैना लेंस के बैक साइड का हिस्सा तो ये बैकि ये लेंस बंबोलिव लिज अब क्या है कि कि यहला कैन मैं इसको निहीं लेता हूं ठीक है दोस्तों यह मैंने निकाल लिया अग करना है दोस्तों हम में यहां रखना है कि यहां पर क्या है फुल फ्रेम में फुल फ्रेम केमरे की बॉड़ी में यहां पर जो है रेट कलर का निसान होता है और रेट कलर का ही निसान केमरे के लैंस पर होता है crop sensor जो body होती है हमारी beginner level की जो camera की body होती है उस पे Canon में यह पर white color का ही निसान जो है लैंस के उपर होता है तो इसको क्या है हमें क्या करना है कि red color को red color से connect करना है जयनि कि मिला करके इनको जो है तब हमें ऐसे हम इसको red color से red color मिला दिया हमने बिलाने के बार में हम हलका सा lens को इस तरीके से गुमा देते हैं लेंस को जैसे हम गुमाते हैं तो हलकी सी cut किसी अभा जाती है दोस्तों इसका मतला हमारा lens camera में log हो चुका है हमें फिर भी confirmation करना है तो हम एक बोड़े को tight पकड़ेंगे लेंस को पकड़के फलक ऐसा इसको आगे पीछे गुमा के दिखेंगे अगर यह गुम जाता है तो इसका मतला हो भी हमारा लेंस सही तरीके से नहीं लगा है अगर नहीं गुमता है यह तो इसका मतला हो हमारा लेंस कैमरे में अच्छे से कनेक्ट हो गया है तो दोस्तों इस तरह से हम camera की body में lens को connect कर लेते हैं तो दोस्तों आज की नहीं सरफ इतना ही अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगाओ तो इस वीडियो को like कीजिएगा, share कीजिएगा मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा और पराबर कली bell icon पर click कीजिएगा जिससे की आने वाली वीडियो के notification आपको आसानी से मिल जाए तो मिलते हैं दोस्तों, next video में